हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज मैं आप लोगों के सामने पनीर की एक ऐसी recipe लेकर आने वाली हूँ जो खाने में इतना टेस्टी लगता है कि अगर आप इसे एक बार खाएँगे तो आप उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो इसके लिए सबसे पहले हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल डालकर गर्म करेंगे। तेल जब गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें हम पनीर डालेंगे। पनीर को हम मीडियम साइज़ का काट कर डालेंगे, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं और बहुत ज़्यादा छोटा भी नहीं। इसको हम हल्का सा चलाएँगे। पनीर को हम धीरे धीरे चलाते हुए फ्राई करेंगे ताकि ये टूटे नहीं। इसको हम बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। इसको हमें तब तक फ्राई करना है जब तक पनीर के ऊपर हल्का सा गोल्डन स्पॉट नहीं आने लगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पनीर के ऊपर कितना अच्छा गोल्डन कलर आने लगा है। बस हमें इसे इतना ही फ्राई करना है। इसके बाद इसे हम निकाल लेंगे। पनीर को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाने के लिए इसको हम पानी में डुबाएँगे। इसके लिए हम हल्का सा गुनगुना पानी लेंगे और उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद इसमें हम पनीर को डाल देंगे। इसे डालकर कम से कम पाँच दस मिनट तक रखेंगे। इससे क्या होगा कि इससे पनीर पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएँगे और पनीर के अंदर नमक भी अच्छे से चला जाएगा। इसके बाद हम इसकी ग्रेवी बनाएँगे। ग्रेवी बनाने का तरीका थोड़ा सा अलग है, सामान वही है, बस तरीका थोड़ा अलग है। इसके लिए हम क्या करेंगे कि कढ़ाई में जो तेल बचा था जिसमें हम पनीर फ्राई किए थे, उसमें हम थोड़ा सा खड़ा गरम मसाला डालेंगे। इसके बाद हम इसमें लहसुन की कली डालेंगे। लहसुन की कली यहाँ मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। इसके बाद हम इसमें अदरक के टुकड़े डालेंगे। लगभग 10 सेकेंड तक रुकेंगे। इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। प्याज को लंबाई में काट कर डालेंगे। इसके लिए प्याज को हमें बहुत ज़्यादा फाइन काटने की ज़रूरत नहीं है। इसे थोड़े मोटे-मोटे टुकड़ों में काटेंगे तो भी चलेगा। इसके बाद हम इसे फ्राई करेंगे। इसके बाद इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को बीच में बस हल्का सा कट लगा देंगे, इसके बाद ही डालेंगे। फिर हम यहाँ पर थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। इन सबको डालकर हम अच्छे से भूनेंगे। प्याज जब गुलाबी हो जाए और इसमें से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगे तो इसके बाद हम इसमें थोड़े से काजू डालेंगे। काजू को बीच से तोड़कर डालेंगे, इससे काजू अच्छे से अंदर तक भून जाएगा। इसको भी हल्का सा भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी मीडियम साइज़ के टुकड़ों में काट कर डालेंगे।
टमाटर जब अच्छे से भून जाए, इसके बाद हम गैस ऑफ़ कर देंगे और इस मसाले को हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये मसाला अच्छे से ठंडा हो जाए, इसके बाद इसको हम पीस लेंगे। अगर आप इस तरह से मसाला को भून कर बनाएँगे तो इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। इसके बाद हम एक बर्तन में थोड़ी सी हल्दी लेंगे, थोड़ा कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर लेंगे, थोड़ा जीरा पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर लेंगे। इसके बाद इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। इसके बाद फिर से हम कढ़ाई को गर्म करेंगे और उसमें घी डालेंगे। अगर आप घी नहीं डालना चाहें तो आप तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन घी डालने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। घी जब गर्म हो जाए, इसके बाद इसमें हम जीरा डालेंगे। जीरा जब अच्छे से तड़क जाए, इसके बाद अभी जो पाउडर मसाला का पेस्ट हम तैयार किए थे, उसको इसमें डाल देंगे और इसको हल्का सा भूनेंगे। आँच को हम धीमी रखेंगे, धीमी आँच में इसे हम हल्का सा भून लेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मसाला बहुत ही अच्छे से भुन गया है और इससे तेल भी अलग होने लगा है। इसके बाद इसमें जो प्याज, काजू, टमाटर का जो पेस्ट था, उसको हम डाल देंगे। ये पेस्ट बहुत ही ठीक है तो इसीलिए मिक्सर जार में हम थोड़ा सा पानी डालकर उसको भी अच्छे से मिलाकर डाल देंगे। इसके बाद हम इसे भूनेंगे। इस पेस्ट को भुनने में ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि ये पहले से ही भुना हुआ था। थोड़ी देर भून लेने के बाद इसमें हम घर की फ्रेश मलाई डालेंगे। इससे सब्ज़ी में थोड़ी सी मिठास आएगी और ग्रेवी भी थोड़ी सी क्रीमी बनेगी और टेस्ट तो बढ़ेगा ही। अब क्रीम डालकर इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें हम पनीर डाल देंगे। पनीर डालेंगे और साथ ही जिस पानी में पनीर को हम डुबो कर रखे थे, उस पानी को भी हम इसमें डाल देंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे और इसके बाद हम पानी में उबाल आने का वेट करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। इसके बाद इसमें हम कसूरी मेथी डालेंगे। हल्का सा मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगाकर इसको थोड़ी देर तक और पका लेंगे। इससे पनीर के अंदर ग्रेवी का सारा फ्लेवर अच्छे से चला जाएगा। थोड़ी देर के बाद हम ढक्कन हटाएँगे और लीजिए फ्रेंड्स, हमारा पनीर की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनकर तैयार है। इस सब्ज़ी को आप रोटी, पराठा, नान किसी के साथ भी खाइए, ये बहुत टेस्टी लगती है। तो आप भी इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर ये recipe पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.